भारत माता की भारत माता की वन दे वन दे आज मेरे लिए बड़ा ही सभाग्यश आली ये दिन है मैं अपनी जन्म भूमी अपनी मात्र भूमी मंडी के इस अती सूपरसिद मैदान में आपकी प्रत्याशी बन कराई हूँ आपकी बेटी आपकी बेहन जो है आज अगर इस जगा पे खड़ी है तो आप देखिए दोस्तों ये जो हमारा मान्य मंच है यहाँ पर अगर एक बेटी बैठी है अगर एक बेहन बैठी है सब पुर्षों के मध्य तो ये भी जो है हम पर भारत्य जन्ता पार्टी का एक आशिरवाद है मैं स्वागत करती हूँ इस मान्य मंच का और इस एतिहासिक बल का जहां पर एक पहाड़ी बेटी एक पहाड़ी महिला एक पहाड़ी बेहन मुझे सम्मान देकर जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे यशश भी परधान मंत्री जी जैसे आज आ रहे हैं और ये जो भीड उम्डी है ये उन्हें देखने के लिए उनके दर्शन करने के लिए उम्डी है उनके करम, उनकी देशभक्ती, उनका वेक्टित्व, उनका जो चरित्र है वो हम समस्त देशवासियों के लिए एक आदर्श है उन्होंने बेटियों के लिए, महिलाओं के लिए बहुत सारी योजनाएं हमें दी है हमारे स्वभिमान को हमारे गौरव को जो है पूरे देश में जो है उन्होंने पृतिष्ठित किया है लेकिन जो 33% का जो उनका संकल्प है कि हमारी बेटियां और हमारी बेहने जो है वो किसी से कम नहीं है वो भी हमारा मार्ग दर्शन कर सकती है हमारे देश का नित्रित्व कर सकती है लेकिन सौभाग्यवश चार मंडी की परलमेंटरी सीट्स में से एक बेटी को देकर 33% का जो संकल्प है जो 39 से लागू होगा हमारे मंडी में आज से जो है जब से मैंने नॉमिनेशन फाइल की है तब से अवश्य लागू हो गया है ये सिर्व एक बेटी का मान नहीं है ये सिर्व एक बेटी का सम्मान नहीं है ये सम्मान है मेरी समस्त मत्र शक्ती का मेरी समस्त हिमाचल की बेटियों का और बेहनों का अवश्य ही जिन पहाड़ी जब मैं भी बाहर पढ़ने गई थी तो मुझे जो है अजीब अजीब तरह के नाम लेकर बुलाया जाता था जब मैं मुंबई में गई तो मैंने इस बात का बहुत विरोध किया कि मैं अंग्रेजी नहीं बोल पाती थी तो मेरा मुखाल उड़ता था यहां तक कि सेज यहां मंडियालिया भाख हुई अगर हम हिंदी भी बोलते हैं तो एक बड़ी मीधी सी जो है एक लहजा आता है उस तक का जो है चंडीगड से लेकर जहां भी मैं जब जब गई तो एक ऐसा वक्त था वो वक्त अलग था आज वो वक्त नहीं है लेकिन उस वक्त पे जो है मुझे एक हास्य का पात्र बनाया जाता था मेरी जबान का मेरी अंग्रेजी ना बोलने का मेरे बहार से आने का ना जाने कितने तरीके से कहां कहां किस किस के कॉफी काउच में मेरा मजाब उड़ाया जाता था और जिस बात का वहिशकार मैंने समस्त भारत के सामने किया लेकिन आज जब एक पहाडी बेटी को जब एक पहाडी पहन को जो है एक प्रत्याशी बनाकर एक भावी MP बनाकर एक भविश्य की नेतरी बनाकर जब विश्य की सबसे बड़ी पार्टी भारत्य जन्ता पार्टी विश्य के सबसे बड़े नेता नुएंदर मोदी जी के मार्क दर्शन में जब आपके सामने खड़ी होती है तो उसका जो गौरव और उनका जो भैवव है वो एतिहासिक बन जाता है इसलिए मैं अपनी सारी मात्रशक्ति की तरफ से अपनी सारी हिमाचल की बेटियों की तरफ से अपनी सारी बेहनों की तरफ से जो है हमारे परधान मंत्री जी का बहुत बहुत नमन करती हूँ बहुत बहुत धन्यवाद करत दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं आज हमारे लिए वो सौभाग्य शाली दिन है जब प्रधान मंत्री जी जो है वो हमारा मार्ग दर्शन करेंगे पदान मंत्री जी के गुंगान करना तो यही बात है कि मानो हम सूरज को जो है दीपक दिखा रहे हैं दोस्तों मैं आपकी बेटी आपकी कंगना आपसे बस यही कहना चाहूंगी कि मैं भी मोदी जी की सेना में अब जुर चुकी हूँ उनके जो विकास का रत है जो विकास की और आधुनिकता की करांती उन्होंने समस्त विश्व में समस्त भारत में जो लाई है उसमें मैं भी उनकी जो है वो सेना में जुर चुकी हूँ उनका हिमाचल में जो है सडक, सिक्षा और स्वस्थ्य ये तीन जो है वो मेन अजेंडा है सडकों में अगर आप देखें तो एक क्रांती आई है हमारे जैराम जी ने जो है पांच हजार किलोमेटर की रोड बनाने का एक एतिहासिक जो है वो लैंड मार्क काम किया है और चाहे वो किर्पुर मनाली हाईवे हो या जो जितनी भी जो है एक लाख करोड के बजट की जो है सडके जो है वो गटकरी जी ने अलोट की हो हर तरीके से जो है हिमाचिल की कनेक्टिविटी पर हम मोदी जी के मार्क दर्शन के अंतरगत काम करेंगे और जहां तक आधुनिक्ता की बात है कि हम कभी सोच सकते थे कि हमारे हिमाचिल परदेश में जो है वो ट्रिपल आई टी, आई आई एम, एम्ज जैसे बड़े बड़े संस्तान खुलेंगे हम कभी सोच नहीं सकते थे हमारे हिमाचिल परदेश में जो है, चाहे वो मुफ्त अनाज हो, चाहे वो आयुशमान हो, हर स्कीम जो है, जल जीवन मिशन क्यूंकि मैं जिन जिन बधान सवाओं में जाती हूँ, अभी ऐसे कुछ गाव है, जहां पानी की भी तिकत है, हर जो है वो स्कीम जो केंदर की ज चाहूंगी, अवश्य ही, यह हमारा सवभाग्य है, और अधिकतर यह मेरा सवभाग्य है, कि मुझे जब इस फिल्ड में आने का मौका मिला, तो ऐसे यशश्वी नेता मुझे मिले, जिनके मार्ग दर्शन में अवश्य ही, मैं बहुत कुछ सीख पाऊंगी, और आप के लि कि मेरी हिमाचिल की जो जनता है, उन्होंने मुझे यहां बुलाया है, उनके प्यार के ने, उनके विश्वास ने, और उनकी उम्मीदों ने जो है, मुझे आज यहां पर खड़ा किया है, तो दोस्तों, जादा वक्त ना लेते हुए, मैं आपको याश्वासन मिलाती हूँ कि मैं सदा ही आपके सेवा में, आपके कामों में तत्पर रहूंगी, और जितना मुझे से बन पड़ेगा, मैं उससे जादा जो है, वो आपके लिए काम करके दिखाऊंगी, और दोस्तों, आखरी में मैं यही कहना चाती हूँ, कि आप सब जो है, मुझे यहां तक लेके आ मैंने अपनी योग्यता के आधार पर चार बार राष्ट पुरुसकार पाया है, कॉंग्रेस और बीजेपी दोनों ने ही मुझे राष्ट पुरुसकार दिये हैं, अपने अपने वक्त में, मैंने पदमिश्री पाया है, और अगर आप मुझे लोकसभा बेजेंगे, तो पहले ही साल में, मैं ऐसी उम्मीद रखती हूँ, कि मैं बेस्क सांसत का भी अवोर्ड पाऊंगी, और मंडी का ये पहला अवोर्ड होगा, तो ऐसा, अगर मुझे सौभाग्य मिलेगा, और अगर ऐसा जो है, आप मुझे दिल्ली पहुँचाएंगे, तो अवश्य मैं, अपनी मात्र भूमी का नाम जो है, वो रौशन करूंगी, और इसके साथ ही हम कुछ नारे करेंगे, हम सब उत्सुक्सा से मोधी जी के आने का इंतजार कर रहे हैं, मोधी जी को जैश्री राम! मोधी जी को जैश्री राम!